आप सभी का स्वागत है, मैं अनुज कुमार। दोस्तों, इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं कि counselling के लिए रजिस्ट्रेशन कब से स्टार्ट होगा, उसका डेट क्या है। शुरू करते हैं फ्रेंड, इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले। counselling के रिलेटेड प्रत्येक स्टेट के बारे में जानकारी यहां पे आप सभी को मिलता रहेगा। शुरू करते हैं फ्रेंड। तो मैं आप सभी को बता दूं कि बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं एमसीसी के वेबसाइट पे विजिट कर रहे हैं और उनको दिख रहा है कि न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन दिख रहा है। उनको लग रहा है कि ऑल इंडिया 15% का counselling START हो गया है, रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गया है। तो मैं आप सभी को बता दूं अभी स्टार्ट नहीं हुआ है। वो जो आप सभी को न्यू रजिस्ट्रेशन दिखा रहा है वो 2019 का है। अभी एमसीसी ने अपना वेबसाइट को अपडेट्स नहीं किया है। तो शुरू करते हैं फ्रेंड। मैं आप सभी को बता दूं कि एमसीसी 15% कोटा के लिए जो रजिस्ट्रेशन स्टार्ट करेगा, जो डेट सामने आ रहा है 27 अक्टूबर से स्टार्ट करने का चांस है। एक दिन पहले भी स्टार्ट हो सकता है, हो सकता है एक दिन बाद, लेकिन 27 डेट अभी सामने आ रहा है। एक बात मैं आप सभी को पहले क्लियर कर दूं, एमसीसी 15% का रजिस्ट्रेशन जैसे स्टार्ट होता है सभी स्टेट्स का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएगा 2 से 3 दिन के डिफरेंस में। हो सकता है कुछ स्टेट्स ऐसे हैं जो 4 से 5 दिन लेट शुरू करें, कुछ स्टेट्स ऐसे हैं एमसीसी शुरू करते ही 1 से 2 दिन में स्टार्ट कर देंगे। तो आप सभी को मैं इंफॉर्मेशन दे दूंगा और मैंने टेलीग्राम पे सभी स्टेट वेबसाइट counselling का लिस्ट जारी कर दिया है, वहां से जाकर अगर आपने उसको नहीं देखा है तो देख ले। और मैं इसका प्रोसेस मैं आप सभी को बता दूं फ्रेंड कि आप सभी को जिस दिन स्टार्ट होगा, सपोज अगर 27 तारीख से ही स्टार्ट होता है तो आप सभी को ओनली 6 डेज का समय दिया जाएगा रजिस्ट्रेशन करने का, पेमेंट करने का और चॉइस फिल करने का। अगर 27 अक्टूबर से स्टार्ट होता है तो 27 अक्टूबर से 1 नवंबर तक आपको टाइम दिया जाएगा रजिस्ट्रेशन करने का, पेमेंट करने का और चॉइस फिलिंग करने का। तो 1 नवंबर के बाद आपका ये टाइम खत्म हो जाएगा और 1 नवंबर को रजिस्ट्रेशन, न्यू रजिस्ट्रेशन एंड हो जाएगा। अगर 27 से स्टार्ट होता है रजिस्ट्रेशन तब, और जस्ट 1 नवंबर के नेक्स्ट दिन 2 नवंबर, 2 नवंबर को आप सभी को कंप्लीट एक दिन दिया जाएगा चॉइस फिलिंग करने को, और उसी दिन आप सभी को चॉइस फिलिंग लॉक कर देना है। अगर आप सभी चॉइस फिलिंग खुद से लॉक कर नहीं करते हैं तो ऑटोमेटिक प्रोसेस है, लॉक हो जाता है। 2 नवंबर को लॉक हो जाने के बाद 3 नवंबर यानी 3 नवंबर को एमसीसी सीट अलॉटमेंट करने का प्रोसेस शुरू करेगा और जस्ट नेक्स्ट डे 4 नवंबर को आप सभी को रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा ऑनलाइन कि आपको कौन सा कॉलेज अलॉटमेंट किया गया है। और 4 नवंबर के बाद रिजल्ट आ जाने के बाद जस्ट नेक्स्ट डे 5 नवंबर को आप सभी को कॉलेज में विजिट करने को आपको परमिशन दिया जाएगा, यानी आपको लेटर जब सामने आएगा उसमें लिखा होगा। ये प्रोसेस भी फाइव टू, अ, टेन, पाँच से 10 नवंबर तक चलेगा, आपको ये भी 6 डेज का समय दिया जाएगा। तो ये रहने वाला है कंप्लीट counselling का ये, अ, रूटीन।
आप सभी को मैं फिर से बता दूं, आपको registration, payment filling, choice filling करने का ओनली सिक्स डेज, छह दिन का समय दिया जाएगा। इनके बीच में आप सभी को कंप्लीट प्रोसेस कर लेना है। रजिस्ट्रेशन स्टूडेंट कर लेते हैं, लेकिन चॉइस फिलिंग करने में उनको डर लगता है। लेकिन मैं आप सभी को बता दूं, I think कल कल मैं कंफर्म सभी स्टेट्स का 2019 का लिस्ट जारी कर दूंगा, रैंकिंग वाइज कॉलेज, किस कॉलेज में कितने रैंक तक पिछले बार एडमिशन हुआ है, वो रैंक देकर एक अनुमान लग जाएगा कि हाँ आपका रैंक जो है इस बार उसी रैंक पे उस कॉलेज में एडमिशन होगा लगभग अप्रोक्सीमेटली, ठीक है। आपको अंदाजा लग जाएगा, मैं आपको बताऊंगा, गाइड करूंगा, ठीक है। आप सभी निश्चिंत रहे, ज्यादा आप सभी को घबराना नहीं है, मैं आप सभी को गाइड करूंगा, ठीक है। और मैं आप सभी को बता दूं कि 10 नवंबर को अलॉटमेंट जो आपको एडमिशन लेना है, 10 खत्म हो जाने के बाद जस्ट दो से तीन दिन बाद सेकेंड राउंड प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। I think आप सभी को समझ में आ गया होगा। तो जो एक्सपेक्टेड डेट है 27 अक्टूबर सामने आ रहा है। तो फ्रेंड आप सभी counselling करने के लिए प्रिपेयर रहें और मैं लगभग मैं कोशिश करूंगा कल कैसे भी करके मैं स्टेट वाइज लिस्ट जारी कर दूं ताकि आप सभी को कंफर्टेबल फील हो, परेशानी ज़्यादा ना हो आप सभी को, ठीक है। तो आप सभी हमारे Instagram और टेलीग्राम को फॉलो कर ले, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। मैं Instagram पे दो बार लाइव आ चुका हूँ, फिर से अभी तुरंत आने वाला हूँ। और टेलीग्राम पे मैं कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट जो भी आता है मैं वहाँ पे अपलोड करता रहता हूँ। तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर ले। counselling के रिलेटेड आप सभी को यहाँ पे अपडेट्स मिलता रहेगा। Thanks for watching video.